Hey everyone, welcome to Eazy Pharma. तो गाइस आज यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं Gastro Intestinal Agents. अब देखिए ये हमारे क्या होते हैं, इनको डिटेल में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे एक सब्जेक्ट हमारे यहाँ चल रहा है pharmaceuticalchemistry D pharma first year का, हमने थर्ड यूनिट आपकी स्टार्ट की है। आप देखिए इस यूनिट के अंदर एक video lacture पहले ही यहाँ पे हम डिस्कस कर चुके हैं। haematinics हमारे क्या होती है हमने डिटेल में डिस्कस किए थे लास्ट video lacture में, तो उसको आप पहले देख लीजिए क्योंकि वहाँ पर हमने आपको डिटेल में बताया था किस तरीके से इसमें जो हमारे एग्जाम्पल है, कंपाउंड्स हैं, उनको किस तरीके से यहाँ पे स्टडी करना है। तो आज हम यहाँ पे देखने वाले सेकंड video lacture इसमें gastrointestinalagents। तो इसके अंदर फर्स्ट यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले antacids. सेकंड हमारे जो video lacture रहेंगे उसमें इसी के अंदर हमारे टॉपिक रहेंगे, जैसे कि इसमें हमारे एसिडिफाइंग एजेंट रहेंगे, एड्सॉर्बेंट रहेंगे, प्रोटेक्टिव कैथलेटिक्स। तो इनको हम सेकंड video lacture में डिस्कस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं antacids हमारे क्या होते हैं। देखिए बिल्कुल टू लाइन्स में यहाँ पे हम डिफाइन करना चाहें antacids को, तो antacids हमारे ऐसे सब्सटेंस, ऐसी हमारी दवाइयाँ होती हैं जो एक तरह से हमारे स्टमक में क्या होता है, मतलब गैस्ट्रिक एसिड होता है, उसको एक तरह से मतलब न्यूट्रलाइज करने का यहाँ पे वर्क करती है, यानी एक तरह से बेअसर करने का। अब ऐसा यहाँ पे हम क्यों कह रहे हैं, देखिए क्या होता है, जैसे हमारा यहाँ पे स्टमक होता है, कुछ इस तरह से क्या होता है, मतलब हमारे स्टमक की यहाँ पे ये शेप होती है। तो क्या होता है यहाँ पे मतलब गैस्ट्रिक एसिड का क्या होता है, मतलब अमाउंट यहाँ पे बढ़ जाती है एक्सेस क्वान्टिटी में। तो क्या होता है एक तरह से यहाँ पे एसिडिटी वगैरह की दिक्कत यहाँ पे आ जाती है। तो इस वजह से क्या होता है, मतलब कभी-कभी क्या होता है, मान लीजिए यहाँ पे जो एसिड अगर ये ऊपर की तरफ जा रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो हमारा ओइसोफेगस होता है उसमें अल्सर वगैरह भी कर सकता है, माउथ अल्सर वगैरह, यानी एक तरह से कह सकते हैं हमारे Antacid जो होते हैं ये ऐसे हमारे सब्सटेंस, ऐसी मतलब दवाएँ हमारी होती हैं जो एक तरह से क्या होता है, मतलब गैस्ट्रिक एसिड होता है उसको न्यूट्रलाइज करने का यहाँ पे ये वर्क करती हैं एक तरह से कहाँ पे हमारे स्टमक में। तो आपने देखे हुए टीवी वगैरह पे एड्स वगैरह आते क्या होता है, एसिडिटी वगैरह हो जाती है, तो उसको ट्रीट करने में इसका यूज़ किया जाता है। इससे बिल्कुल कॉमन एग्जांपल यहाँ पे हम इसका समझें, आपने देखा हो सभी की फैमिली में एक तरह से जो थोड़े से ओल्ड एज के पर्सन होते हैं, क्या होता है उनमें गैस वगैरह की दिक्कत होने लगती है। नॉर्मली आप किसी डॉक्टर के पास जाते हो, आपको अगर फीवर में भी दवाई दे रहा है तो वहाँ पे एक Antacid लगा के ज़रूर देता है। इसके एग्जाम्पल हम समझ सकते हैं जैसे ओमप्राजोल हो गया, रेनिटिडिन हो गया, या ब्रांड में हम देखें एसिलोक के नाम से आता है, या नॉर्मली क्या होता है मतलब हमारे बहुत ही सारे क्या होते हैं antacids होते हैं। जैसे एसिडिटी में एक तरह से गैस वगैरह बनती है, उससे एक तरह से रिलीफ देने में हमारे यूज़ किए जाते हैं। अल्सर वगैरह में भी हमारे ये इफेक्टिव होते हैं। I think आपको समझ में आया हमारे antacids क्या होते हैं, यानी the substance which neutralise excess amount of acid. एक तरह से जो हमारा स्टमक में एसिड होता है, जो एक्सेस अमाउंट हो जाती है उसको यहाँ पे न्यूट्रलाइज करते हैं, यानी एक तरह से बेअसर करते हैं। कहाँ पे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट यानी स्टमक हमारे पेट में, उन्हीं को यहाँ पे हम antacids कहते हैं। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे इसकी आइडियल प्रॉपर्टीज। फाइन पार्टिकल्स क्या होता है, आपने देखा है किसी को गैस वगैरह एसिडिटी वगैरह होती है, इनो वगैरह पी लेते हैं, और it should not be absorbable, तो ये तो आगे हम देखेंगे, थोड़ा सा डाउट है इसमें, आगे आपको क्लियर होगा। साथ में it should not be cause constipation, एक तरह से कॉन्स्टिपेशन इन्हें कोज नहीं करना चाहिए। अगर यहाँ पे कॉन्स्टिपेशन कोज करें तो सीधा हम कह सकते हैं यहाँ पे हम इसको फ़ायदे के लिए रहे हैं, वहाँ पे नुकसान हमें इससे हो सकता है। साथ में it should act rapidly, और एक तरह से रैपिडली यहाँ पे एक्शन करनी चाहिए। होता है ना, आपने देखा हो पाँच सेकंड में इनो वगैरह मतलब असर देता है अपना। इस तरह से हम कह सकते हैं जो गैस वाली दिक्कत होती है उस पेट वगैरह में दर्द होने लगता है, काफ़ी सारी दिक्कतें वहाँ पे आती हैं। साथ में it should भी यहाँ पे कह सकते हैं यहाँ पे पेलेटेबल, सीधा हम कह सकते हैं स्वादिष्ट ये टेस्ट में होनी चाहिए, जिससे इनको पीने में कोई मतलब कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि हमारी टैबलेट की फॉर्म में, कैप्सूल की फॉर्म में, साथ में क्या होता है मतलब जो इनो वगैरह होते हैं पाउडर फॉर्म में भी हमारी ये अवेलेबल होती हैं। साथ में इनएक्सपेंसिव और साथ में ये सस्ती हमारी होनी चाहिए। तो इस तरह से हमारे यहाँ पे क्या था Antacid से। अब चलिए यहाँ पे थोड़े से हम देख लेते हैं टाइप्स ऑफ Antacid, यानी कितने टाइप के हमारे antacids होते हैं। तो एक तो हमारे यहाँ पे होते हैं सिस्टमिक Antacid, ये हमारे यहाँ पे एब्जॉर्बेबल होते हैं, जो एक तरह से एब्जॉर्ब हो जाते हैं, इस हमारे सोडियम बाइकार्बोनेट आ जाएगा। साथ ही हमारे एक होते हैं नॉन सिस्टमिक antacids, तो हमारे नॉन एब्जॉर्बेबल होते हैं, इसमें हमारा एल्यूमिनियम साल्ट आ जाएगा, साथ में मैग्नीशियम साल्ट आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे इतना डिटेल में हमें इनमें जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर ये नहीं लिखना है तो आप क्या करेंगे, नॉर्मल आप इसकी डेफिनेशन लिख देंगे और साथ में इसकी प्रॉपर्टीज़ चाहें तो आप लिख सकते हैं। मैंने आपके लिए यहाँ पे डेफिनेशन रहेगी, उसके बाद आपके यहाँ पे ये एग्जाम्पल रहेंगे, यानी आपके जो कंपाउंड है ये रहेंगे। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं कौन कौन से एग्जाम्पल आपके सिलेबस में दिए हुए हैं जो यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इस एक तरह से Antacid के अंदर आपके फाइव यहाँ पे कंपाउंड दिए हुए हैं। जैसे यहाँ पे फर्स्ट हम देखेंगे एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड जेल, साथ में मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जेल और साथ में यहाँ पे मैगलड्रेट और यहाँ पे हमारा सोडियम बाइकार्बोनेट रहेगा और साथ में कैल्शियम कार्बोनेट रहेगा। तो हमारे फाइव यहाँ पे कंपाउंड रहने वाले हैं जिनको डिटेल में यहाँ पे हम देखने वाले हैं। अब देखिए हमने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था एक तरह से जैसे हमारे कंपाउंड है, तो आपको अगर इतना नहीं याद आ रहा है तो आप इसके बारे में एक से दो लाइन लिख दीजिए, वन से टू लाइन लिख दीजिए। साथ ही में आपके जो कंपाउंड है इसमें आपकी जो प्रिपरेशन है वो आपके सिलेबस में नहीं दी हुई है, तो हम आपको ये एक्स्ट्रा करा रहे हैं आपकी नॉलेज के लिए, क्योंकि एक तरह से आपको पता होगा कि हमारा कंपाउंड है कैसे बना है, उसी के बाद तो आपको समझ में आएगा जब आपको सब पता होगा। साथ में इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ एक तरह से हम आपको करा रहे हैं जिससे आपको पता चले किस कलर का है, क्या टेस्ट है, किसमें सोल्यूबल है, किसमें एक तरह से नहीं है। तो आपके लिए ऑप्शनल है एक तरह से अच्छे मार्क्स लेने के लिए हमारी प्रिपरेशन ऑफ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं। आप एक तरह से कंफ्यूज हो सकते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं सर सिलेबस में नहीं है, आपने एक्स्ट्रा करा दिया, इसलिए हम आपको इसको पहले बता रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारे एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड जेल क्या होता है। तो देखिए इसका फॉर्मूला होता है ए एल ब्रैकेट में हमारा ओ एच रहेगा, साथ ही में थ्री। तो ये क्या होता है, इसका केमिकल फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं aluminium hydroxide is an antacid. एक तरह से हम Antacid कैटेगरी में क्या करें, इसको स्टडी कर रहे हैं। तो जितने हमारे कंपाउंड रहेंगे एक तरह से सारे हमारे Antacid की तरह यहाँ पे वर्क करेंगे। That work quickly, जो एक तरह से वर्क करता है क्विकली यानी एकदम से। तो लोग कह सकते हैं एक तरह से मतलब जो एसिड की वजह से क्या हो रहा है वहाँ पे मतलब कुछ दिक्कत वगैरह आ रही है उसको न्यूट्रलाइज करेगा, उसको एक तरह से लोअर करेगा यानी कम करेगा क्विकली, कहाँ पे, स्टमक के अंदर। साथ में यहाँ पे liquid antacid usually work faster. एक तरह से देखिए हमारे एक तो होते हैं लिक्विड फॉर्म में, एक तरह से एक होते हैं हमारे टेबलेट कैप्सूल वगैरह की फॉर्म में। लिक्विड हम कौन से वाले कह रहे हैं, जो एक तरह से पाउडर फॉर्म में आते हैं, हम उनको मिलाते हैं वाटर में एक तरह से जब हम उनका यूज़ करते हैं, तो बेटर होते हैं यहाँ पे टेबलेट और कैप्सूल से। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे इसकी प्रिपरेशन। तो प्रिपरेशन देखिए यहाँ से आपको समझ में नहीं आएगी, सीधा आप इस तरह से इसको समझिए, जिसके बाद आपको ईजिली समझ में आ जाए।
तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, A L C L three, एक तरह से एल्युमिनियम क्लोराइड की यहाँ पे हम क्या करते हैं, रिएक्शन कराते हैं। किसके साथ में, यहाँ पे three N H four O H यानी अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ में। हमें हमारे जो मेन कंपाउंड यहाँ पे मिल जाता है एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड जेल। साथ में यहाँ पे three N H four C L हमारा जो अमोनियम क्लोराइड होता है वो यहाँ से निकल जाता है। तो यही एक तरह से हमारे यहाँ पे लिखा हुआ है, it can be form by treating. जब एक तरह से क्या करते हैं हम एल्युमिनियम साल्ट को, जैसे हमारा अमोनियम क्लोराइड हो गया, साथ में यहाँ पे सल्फेट भी हम लिख सकते हैं। एक तरह से अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्या करते हैं हम इसको मतलब रिएक्ट वगैरह करा रहे हैं, तो क्या हो रहा है हमें यहाँ पे ये प्राप्त हो रहा है, यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़। तो क्या होता है, वाइट कलर का एक तरह से जेल फॉर्म में भी हमारे आता है, साथ में हमारे सोल्यूबल होता है एसिड्स और एल्कलाइज में। तो इस तरह से हमारी इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अच्छा, यहाँ पे इसकी फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन देखें तो एक तरह से ओरल सस्पेंशन की फॉर्म में ये अवेलेबल होता है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इसकी मार्केट प्रिपरेशन। तो इसमें हमारे यहाँ पे नेफ्रोस आ जाएगा, साथ में यहाँ पे एम्फियो जेल आ जाएगा और साथ में यहाँ पे अल्टरने जेल आ जाएगा। तो कुछ हमारे नाम ऐसे होते हैं जिन लेने में थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, आप ये ना सोचें कि सर गलत पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इनको एडजस्ट कर लें थोड़ा सा। कभी कभी देखिए क्या होता है, आप भी थोड़ा एडजस्ट करें, हम तो फिलहाल काफ़ी सारा आपके लिए एडजस्ट करते हैं। तो अब हम देख लेते हैं यहाँ पे इसकी स्टोरेज कंडीशन। तो एक तरह से हमारे यहाँ पे एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड जेल होता है, इसको एक तरह से वेल क्लोज्ड कंटेनर में रखा जाता है। अब देखिए क्या होता है, जो हमारे वेल क्लोज्ड कंटेनर में यहाँ पे रखे जा रहे हैं तो उसका भी रीज़न होता है। मान लीजिए बाहर से एयर वगैरह उसके अंदर क्या करे एंटर कर रही है, तो एक तरह से मतलब वहाँ पे कुछ दिक्कत हो सकती है, इसलिए जिनको हम वेल क्लोज्ड कंटेनर में रखते हुए एक तरह से हमारे इन्वायरमेंट से बचाए जाते हैं उनकी सेफ्टी के लिए। अच्छा, यहाँ पे हम यूजेज देख लेते हैं। तो ऐसे एंटीएसिडिक फॉर्म में हम इनका यूज़ कर रहे हैं। अब इसके जो यूज़ है, आप एक कंपाउंड के यूज़ सारे उसमें लिख सकते हैं, एक तरह से आपके लिए इफेक्टिव रहेंगे अगर आपको याद नहीं आती हैं तो। तो एक तरह से इसके यूज़ आप इजीली लिख सकते हैं। एंटीएसिडिक फॉर्म में यूज़ करें, साथ में पेप्टिक अल्सर क्या होता है, जब एक तरह से क्या होता है पेप्टिक अल्सर हम आपको आगे पढ़ेंगे क्या होता है, मतलब जब क्या होता है आपके स्टमक में जो एसिड होता है गैस्ट्रिक एसिड, उसकी क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, तो ऊपर की साइड में जाता है तो ओइसोफेगस अल्सर हो जाता है, और एक डाउन साइड में जाता है तो ड्यूोडेनल अल्सर वगैरह हो जाता है, माउथ अल्सर वगैरह भी देखने को मिलता है। तो उस कंडीशन में भी हम इनका यूज़ कर लेते हैं। साथ ही में एज ए एस्ट्रिंजेंट की फॉर्म में भी इनका यूज़ हम करते हैं। देन चलिए सेकंड कंपाउंड इसके अंदर हम देख लेते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। अब देखिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है, इसको यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो पहले हम देखेंगे इसका फॉर्मूला। जैसे इसका फॉर्मूला होता है एम जी ओ एच और साथ ही में टू इसमें, तो इस तरह से हमारा रहेगा। थोड़ा सा हम जान लेते हैं इसके बारे में। तो magnesium hydroxide is an inorganic compound. देखिए यहाँ पे इनऑर्गेनिक फार्मास्यूटिकल के बारे में हम स्टडी कर रहे हैं, तो टू पॉइंट एक तरह से आप लिख सकते हैं हर कंपाउंड की डेफिनेशन में। जैसे क्या होता है हमारी इनऑर्गेनिक कंपाउंड होता है और एज ए Antacid के फॉर्म में इनका यूज़ किया जाता है। तो इनऑर्गेनिक हमारा कंपाउंड होता है which has a low solubility in water, जो वाटर में एक तरह से लो सोल्यूबल होता है, यानी सोल्यूबल होता है लेकिन एक तरह से लो तरीके से, पूरा अच्छी तरीके से नहीं। साथ में एक तरह से वाइट सॉलिड होता है, साथ में पाया जाता है कहाँ पे, नेचर में, यानी एक तरह से कह सकते हैं हमारे नेचर, यानी एक तरह से जो हमारी प्रकृति है उसमें ये पाया जाता है। तो किस तरह से पाया जाता है, एज से यहाँ पे मिनरल ब्रूसाइड। तो इस तरह से हमारा होता है। अच्छा, इसकी प्रिपरेशन हम देख लेते हैं। तो ज़्यादा हमने थ्योरी यहाँ पे नहीं लिखी है, क्योंकि एक तरह से इस तरह से आप चाहें तो इसको ऐसे याद कर लें। साथ में देखिए इसको देखकर आप इसकी थ्योरी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। किस तरह से आप लिखेंगे तो सीधा हम लिख देंगे एक तरह से when M G O react with water, एक तरह से यहाँ क्या देता है हमारा, फॉर्म करता है यहाँ पे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो एम जी एक तरह से मैग्नीशियम ऑक्साइड के यहाँ पे हम रिएक्शन कराते हैं वाटर के साथ में। साथ में क्या होता है, एम जी ओ एच टू एक तरह से मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हमें यहाँ पे मिल जाता है। अच्छा, इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे देखें तो वाइट कलर का होता है, लेस सोल्यूबल होता है वाटर में, साथ ही में ओडरलेस होता है। तो इस तरह से हमारा हो गया। अच्छा, इसके यहाँ पे फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन देख लें, यानी कौन कौन सी ऐसी फॉर्म होती है जिसमें एक तरह से इसको प्रिपेयर किया जाता है, ये अवेलेबल होता है। तो एक तरह से च्यूएबल टैबलेट, जो अब चबाने वाली टैबलेट्स होती है उसमें भी अवेलेबल होता है। मोस्टली एक तरह से चार सौ एम जी वगैरह में और भी हमारा होता है। साथ में सस्पेंशन जो होते हैं हमारे ओरल सस्पेंशन, उसमें भी अवेलेबल होता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसकी मार्केट प्रिपरेशन। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एक तरह से इस नाम से ही अवेलेबल होता है मार्केट में। अच्छा, स्टोरेज कंडीशन यहाँ पे हम देख लेते हैं, एक तरह से क्या होता है, वेल क्लोज्ड कंटेनर में इसको स्टोर किया जाता है, रखा जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं it should be kept in original container, और एक तरह से ओरिजिनल कंटेनर में इसको रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट इसमें हम देख लेते हैं इसके यूजेस। तो एज ए Antacid की फॉर्म में हम इसका यूज़ कर ही रहे हैं। साथ में एक तरह से हमारे नॉन सिस्टमिक Antacid होता है और एज ए लेग्जेक्टिव फॉर्म में हम इसका यूज़ करते हैं। अब देखिए कुछ हमारे पॉइंट, जैसे यहाँ पे लेग्जेक्टिव है तो फार्माकोग्नोसी में पूरी हमारी कैटेगरी हमने डिटेल में आपको पढ़ाया हुआ है, तो यहाँ पे हमें डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है। साथ में इन कॉस्मेटिक इंडस्ट्री, जो कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज़ वगैरह होती है, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट हमारे बनते हैं, तो उसमें भी एक तरह से यहाँ पे इसका यूज़ किया जाता है। किसका, एक तरह से हमारे जो मैग्नीशियम है इसका। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे मैगलड्रेट हमारा एक तरह से यहाँ पे क्या होता है। तो मैगलड्रेट जो होता है एक तरह से हमारा एक्ट करता है एज ए Antacid. साथ में एक तरह से हमारे ये एल्युमिनियम कंटेनिंग एंटा एसिड्स होता है, जो एक तरह से हमारे एल्युमिनियम से कंटेन किया जाता है। अच्छा, एक तरह से इसका यूज़ किया जाता है वेरियस कंडीशन में। कौन कौन सी हमारी कंडीशन होती है, जैसे हमारे क्या हो गया, गैस्ट्रिक अल्सर हो गया, क्या हो गया, जो एक तरह से हमारे स्टमक में अल्सर हो गया, ओइसोफेगस अल्सर हो गया, ड्यूडेनम अल्सर हो गया। साथ में एक तरह से हार्ट बर्न क्या होता है, मतलब जब गैस वगैरह बनती है, एक तरह से एसिडिटी वगैरह हम कह सकते हैं, जो पेट में जलन वगैरह होने लगती है, उस कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है। साथ में ड्यूडेनम अल्सर ही हमने आपको बता ही दिया। अच्छा, इसकी यहाँ पे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। तो एक तरह से आप ये ना सोचिए जिसकी हमने प्रिपरेशन नहीं लिखी है, एक तरह से देखिए जो हार्ड होती है ये एक तरह से हमें अच्छी नहीं मिली है जो आपको वहाँ पे समझ आ सके, तो उसकी हमने यहाँ पे छोड़ दी, क्योंकि आपके सिलेबस में भी डायरेक्टली नहीं पूछे, तो इतना फिलहाल हमने वहाँ पे फोकस नहीं किया है। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे हम देखें तो वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर में अवेलेबल होता है। साथ में एक तरह से डाइल्यूट मिनरल एसिड में क्या होता है, सोल्यूबल हो जाता है, और यहाँ पे वाटर में इनसॉल्यूबल होता है। नेक्स्ट इसमें हम देख लेते हैं इसकी फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन। तो ओरल सस्पेंशन की फॉर्म में ये अवेलेबल होता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे इसकी मार्केट प्रिपरेशन। तो एक तरह से रायोपेन के नाम से ये होता है। अच्छा, इसकी स्टोरेज कंडीशन देखें तो एक तरह से एयर टाइट कंटेनर में इसको रखा जाता है। अब देखिए एक तरह से जैसे स्टोरेज है तो स्टोरेज का आप क्या कर सकते हैं, आप सिमिलर भी लिख सकते हैं। टू पॉइंट आप मेन ध्यान में रखें, एक तरह से it is stored in air tight container या it is stored in well closed container. तो वही एयर टाइट कर रहे हैं तो एक तरह से वो वेल क्लोज्ड ही हमारे एक तरह से हो रहा है, क्योंकि वो पूरा टाइट हो रहा है, एयर वगैरह नहीं जाएगी। इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। यूज़ हमारे वही सिमिलर रहेंगे Antacid की फॉर्म में, पेप्टिक अल्सर में, हार्टबर्न या एक तरह से क्या होता है पेट में जलन वगैरह हो जाती है, एसिडिटी वगैरह या एक तरह से गैस बनने से, साथ में इन गट।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे हमारा फोर्थ रहेगा सोडियम बाइकार्बोनेट। अब सोडियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, चलिए इसको हम देख लेते हैं। वैसे हमारे ऐसे कंपाउंड जो आपने इलेवन ट्वेल्थ हाई स्कूल में केमिस्ट्री में बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ रखे हैं, तो I think आपको याद भी आ रहे होंगे, लेकिन थोड़ा सा हम आपको आसान बना रहे हैं जिससे एक तरह से मतलब हम आपको इस तरीके से समझा रहे हैं जिससे एक एक पॉइंट आपको क्लियर हो जाए। जैसे इसका जो फॉर्मूला होता है यहाँ पे N N A H C O three, ये एक तरह से इसका केमिकल फॉर्मूला होता है। तो हमारा जो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है एक तरह से इसको बेकिंग सोडा और साथ ही में बाइकार्बोनेट ऑफ सोडा के नाम से भी जाना जाता है। साथ में इसका एक तरह से यूज़ किया जाता है क्या करने में, डिफरेंट टाइप की कंडीशन में। अब देखिए Antacid है तो उस तरीके से यूज़ किया जाएगा, जैसे पेट में जलन वगैरह हो गई, साथ में इनडाइजेशन क्या होता है, एसिड इनडाइजेशन में भी इसका यूज़ किया जाता है, डाइजेशन वगैरह हमारी अच्छी हो जाती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे इसकी प्रिपरेशंस। अब देखिए प्रिपरेशन हमने काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आसान लिखी हुई है। नॉर्मल क्या होता है, हमारा जो एन ए सी एल होता है यहाँ पे सोडियम क्लोराइड, तो इसको एक तरह से वाटर और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड और यहाँ पे अमोनिया एन एच थ्री, इन सभी को मिला के हम क्या करें, यहाँ पे रिएक्शन वगैरह करा रहे हैं। यहाँ पे मैं N H C O three हमारा जो एक तरह से मेन यहाँ पे कंपाउंड है सोडियम बाइकार्बोनेट फॉर्म में मिल रहा है, साथ में यहाँ पे अमोनियम क्लोराइड भी इससे निकल रहा है। तो इस तरीके से हमारी यहाँ पे ये इसकी प्रिपरेशन होती है। अब देखिए प्रिपरेशन यहाँ पे हमने इसलिए लिखा हुआ है, हमारी और भी यहाँ पे प्रिपरेशन होती है, हमने ओनली आपके लिए एक ही लिखी हुई है, तो आप चाहें तो यहाँ पे इसको काट लें, ओनली प्रिपरेशन कर लें। चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़, कौन कौन सी इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे रहने वाली हैं। तो देखिए वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर ये होता है, साथ में ओडरलेस होता है और एल्कलाइन इसका टेस्ट होता है, वाटर में सोल्यूबल होता है, एल्कोहल में ये इनसोल्यूबल होता है। अच्छा, इसकी फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन यहाँ पे हम देखें तो एक तरह से टैबलेट की फॉर्म में भी अवेलेबल होता है, जैसे लाइक यहाँ पे छः सौ पचास एम जी और भी हमारी होती हैं, साथ में इंजेक्टेबल इंजेक्शंस वगैरह जो हमारे आते हैं उनमें भी अवेलेबल होता है। अच्छा, मार्केट यहाँ पे प्रिपरेशन यहाँ पे हम देखें तो नट के नाम से एक तरह से आता है, साथ में सोडियम बाइकार्बोनेट जो इसका नाम है उस नाम से भी आता है, साथ में यहाँ पे यहाँ पे सेलमिन के नाम से आता है, यहाँ पे ब्रायोस्की। तो एक तरह से कुछ नाम जो हमसे लेने में थोड़ी सी मिस्टेक वगैरह हो जाती है उनको आप अच्छे से सही कर लें। अच्छा, स्टोरेज कंडीशन यहाँ पे हम देखें तो it should be stored in well closed container, एक तरह से फुल्ली क्लोज बंद कंटेनर में एक तरह से इसको रखा जाता है। अच्छा, इसके यूज़ यहाँ पे हम देखें तो ऐसे Antacid के फॉर्म में यूज़ किया जाता है। हार्ट बर्न एक तरह से पेट में जलन, देखिए वही वाले यूज़ हमारे बार बार यहाँ पे आ रहे हैं। तो स्टोरेज कंडीशन और इसके यूज़ ये एक तरह से आप इनको सेम भी कर सकते हैं। साथ में क्रोनिक रीनल फेलियर में इसका यूज़ किया जाता है और यहाँ पे हाइपर कैलेमिया, तो एक तरह से इनमें भी इसका यूज़ किया जाता है। तो इस तरह से हमारे यहाँ पे सोडियम बाइकार्बोनेट कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पे लास्ट हम अपना कंपाउंड देख लेते हैं, यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट। तो इसका जो केमिकल फॉर्मूला होता है ये होता है यहाँ पे सी ए सी ओ थ्री। अब देखिए इसमें टू पॉइंट यहाँ पे जानने वाले हैं, एक तो एक तरह से एज ए Antacid की फॉर्म में हम इसका यूज़ कर रहे हैं, दूसरे यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट, तो एक तरह से हम कह सकते हैं बॉडी हमारी कैल्शियम वगैरह की कमी हो जाती है, तो एक तरह से डायरेक्टली सप्लीमेंट की फॉर्म में एक तरह से कैल्शियम का यहाँ पे इसको यूज़ किया जाता है। जैसे इसका formula C A C O three होता है। साथ में कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है इसका यूज़ किया जाता है widely as an effective dietary calcium supplement, यानी बॉडी में कैल्शियम को एक तरह से इंक्रीज करने के लिए कुछ कंडीशन होती है जिनमें हो जाता है। साथ में एज ए Antacid की फॉर्म में इसका यूज़ किया ही जा रहा है। अच्छा, यहाँ पे कुछ बेनिफिट यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो रिड्यूस रिंकल्स, एक तरह से हम जो कर रहे हैं यहाँ पे कैल्शियम की बात हो रही है, साथ में इंप्रूव करते हैं यहाँ पे डाइजेस्टिव हेल्थ, जो हमारी क्या होती है डाइजेस्टिव हेल्थ होती है, एक तरह से डाइजेशन वगैरह उसको भी ये इंप्रूव करता है। अच्छा, रिलीव मसल्स क्रैम्प्स और साथ में जॉइंट पेन। क्या होता है भाई, कैल्शियम तो एक तरह से हमारी जो क्या होती है मसल्स वगैरह होती है, साथ में जो बोन्स वगैरह होती है एक तरह से जॉइंट पेन वगैरह हो जाता है, तो कैल्शियम कमी से बहुत बार वो हो जाता है, तो उसमें भी एक तरह से मतलब हमारा ये इफेक्टिव होता है। अच्छा, इसकी प्रिपरेशन यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो प्रिपरेशन काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको क्या करना है, इसकी रिएक्शन लिखनी है। रिएक्शन के साथ में अगर आप इसकी डेफिनेशन लिखना चाहते हैं तो आप यहीं से बना के लिख सकते हैं। किस तरह से आप लिखेंगे, जैसे हमारा सी ए सी एल टू, जब कैल्शियम क्लोराइड की हम रिएक्शन कराते हैं N A two C O three एक तरह से सोडियम कार्बोनेट के साथ में, तो एक तरह से हमें सी ओ सी ओ थ्री यानी कैल्शियम कार्बोनेट मिल जाता है। साथ में टू एन ए सी एल यानी सोडियम क्लोराइड भी हमें यहाँ पे मिल जाता है। तो इस तरह से इसकी यहाँ पे ये प्रिपरेशन रहेगी। अब इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे हम देखें तो वाइट पाउडर की फॉर्म में ये होता है, साथ में सोल्यूबल होता है डाइल्यूट एसिड के अंदर। और साथ में देखेंगे इसकी फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन तो यहाँ पे टैबलेट वगैरह की फॉर्म में अवेलेबल होता है। साथ ही हमारे देखिए एक तो हो गई टैबलेट जो नॉर्मल एक तरह से हम निगलते हैं, दूसरी होती है यहाँ पे च्यूएबल टैबलेट एक तरह से जो हम चापते हैं, जैसे डाइजिन वगैरह होती है Antacid की फॉर्म में, इस तरह से हम कह सकते हैं। ये चार सौ एम जी एक सेक्टर में अवेलेबल होती हैं, जो इसकी एक तरह से च्यूएबल टैबलेट्स होती हैं। साथ ही यहाँ पे मार्केट प्रिपरेशन यहाँ पे हम देखें तो एक तरह से टम्स अल्ट्रा के नाम से आता है, साथ में चिल्ड्रंस पेप्टो के नाम से आता है, टम्स किड्स के नाम से भी ये आता है। बच्चों वगैरह में एक तरह से मोस्टली मतलब ये दिया जाता है। इसमें नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसकी स्टोरेज कंडीशन। तो एक तरह से वेल क्लोज्ड कंटेनर में इसको रखा जाता है, वही सिमिलर जो पीछे हमने आपको बताया था। साथ में यूज़ भी हमारे कुछ सिमिलर से यहाँ पर रहेंगे, जैसे एज ए टूथ पाउडर की फॉर्म में इसका यूज़ किया जाता है। Antacid हार्टबर्न ये हमारे सिमिलर रहेंगे, साथ में as a non systemic antacid की फॉर्म में इसका यूज़ किया जाता है। तो एक तरह से हमारी जो यहाँ पे कैटेगरी है कंप्लीट हो जाती है। I think आपको पूरी ही कैटेगरी बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ आई होगी। हमारी स्पीड थोड़ी सी यहाँ पे स्लो है, कुछ बच्चों के यहाँ पे डाउट थे कि सर आप स्पीड थोड़ी तेज़ रखते हैं, इस वजह से समझ में नहीं आता है। पूरी ही कैटेगरी से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट होता है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप हमसे पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हो तो आप हमारी Instagram I'd को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे हमारा पेज और साथ ही हमारी पर्सनल आईडी है, तो आप दोनों को फॉलो कर सकते हैं, अपने पर्सनल डाउट वहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। तो अब आपको video lacture कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं, साथ ही में आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, एंड आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं जल्दी ही आपसे नेक्स्ट video lacture में।